आपके सामने फॉर्म आता है, उस फॉर्म में आपको इन्फॉर्मेशन होती है, या तो आपको ये ऑलरेडी दिया होगा कि आपको क्या भरना है। कभी-कभी आपको बोलना नहीं पड़ता है, कभी-कभी लिखना पड़ता है अपने बारे में। ये फॉर्म हो सकता है जो टाइप्ड हो या प्रिंटेड हो, इसमें कोई जगह हो, जैसे नाम है, इसके आगे आपकी ये नाम होगा, नेम, इसके आगे जगह होगी। तो साफ सुथरा नीटली लिखना है, करेक्ट स्पेलिंग में लिखना है। ध्यान रखिए स्पेलिंग, क्योंकि आप लिखते हैं तो स्पेलिंग ही आपकी स्पीकिंग है। अगर आप स्पेलिंग से अपने आप को रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो गलत स्पेलिंग मतलब ये है ग्रेट नो नो हो जाता है। तो नेम, अपना नाम लिखिए। इसमें कब क्या होता है, नॉर्मली अगर आप देखा जाए तो तीन डब्बे होते हैं, उसमें इधर उधर हो सकता है, जैसे यहाँ फर्स्ट नेम है, या मिडिल नेम है, या लास्ट नेम है। कई बार आपके मिडिल नेम नहीं होते तो फर्स्ट नेम लास्ट नेम लिख सकते हैं। अगर आप यूएस कनाडा वगैरह में हैं तो फिर आप लास्ट नेम पहले लिखते हैं, फर्स्ट नेम लास्ट में लिखते हैं। Date of birth, date of birth क्या होता है, ये normally day D D M M और Y Y Y Y format में होते हैं। जैसे किसी का बर्थ डेट है 12 मार्च 1978, तो आप ऐसे करेंगे इसको, राइट। एड्रेस क्या होगा, पोस्टल एड्रेस। अब पोस्टल एड्रेस में सबसे पहले आप हाउस नंबर लिखेंगे अपना, स्ट्रीट का डिटेल लिखेंगे। जैसे आप मान लीजिए वसंत विहार में रहते हैं, किस एरिया में रहते हैं, वसंत विहार, आप इसके पहले जोड़ देंगे house number this, Vasant Vihar, कोई लेन हो तो लेन जोड़ देंगे, फिर उसकी सिटी डाल देंगे, जैसे आप दिल्ली डाल देंगे, न्यू दिल्ली। ओके, इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपको यहाँ पिन कोड डालना होगा। पिन कोड जो होता है, इससे क्या होता है, जो पोस्ट ऑफिस वाले हैं, जैसे ये पूरा एक बड़ा रीजन है, पोस्ट ऑफिस वाले पता करते हैं किस रीजन में आप रहते हैं, तो एड्रेस के साथ पिन कोड जो होता है वो बहुत ज़रूरी होता है। इसको जो विदेशों में जिप कोड कहा जाता है। तो ये पोस्ट ऑफिस के लिए होता है कि आप किस रीजन में रहते हैं, वहाँ पर पोस्टमैन उस वाले पोस्टमैन को दे देंगे, पोस्टमैन वहाँ का तो खैर जानता ही है सारे घरों को, तो इस तरीके से पहुँचता है। फाइनली आप अगर कहीं साइन मांगे हैं तो साइन करेंगे और कॉपी वॉपी नहीं करना है, अपने ही साइन बनाने हैं। एक एग्जाम्पल देता हूँ, जैसे हरीश सेठी साहब हैं, तो पहला नेम इनका, जैसे फर्स्ट नेम पूछा गया है तो आप यहाँ हरीश लिखेंगे। उसके बाद बॉर्न ऑन 5 दिसंबर 1999, अगर इनका लास्ट नेम पूछा है तो यहाँ पर क्योंकि देख रहे हैं आप हरीश फर्स्ट नेम है, सेठी लास्ट नेम है, तो यहाँ सेठी लिख देंगे। डेट ऑफ बर्थ इनका बताया गया है 5 दिसंबर 1999, ऐसे भी लिख सकते हैं। और अगर किसी पर्टिकुलर फॉर्मेट में कहा गया है तो जैसे मैंने कहा था ये डी डी एम एम दिसंबर है तो 12 और 1999 ऐसे लिख देंगे।
एड्रेस इनका दिया हुआ है बाकायदा, he lives in Agra in a house name Sukh Niwas. तो सुख निवास सबसे पहले होगा, मैं शॉर्ट में लिखता हूँ सुख निवास। और फिर इसके बाद यहाँ पर इनका है हाउस नंबर तेरह, तो यहाँ पर लिखेंगे हाउस नंबर थर्टीन। कहाँ रहते हैं ये? राजानगर, तो राज एन कर देता हूँ। और यहाँ आगरा में रहते हैं तो आगरा कर देंगे आप। ऐसा एड्रेस लिखा जाता है, दिया किसी और तरीके से, लिखना ऐसे है, है ना। फर्स्ट आपको बेसिक चीज़ बतानी है, फिर आपको धीरे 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 डिटेल खोलनी है। अब मैंने कहा था पोस्टल कोड, जिप कोड, ये आपका पिन कोड है तो आप यहाँ लिख दीजिए two eight two zero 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 one, Agra का एक कोड हो गया। Two eight four zero zero one अगर आप झांसी में रहते तो वहाँ का कोड हो जाएगा। तो ये इन्फॉर्मेशन आपको लिखनी है।